नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। हम कर रहे थे परीक्षा की तैयारी और जब भी परीक्षा की तैयारी की बात आती है तो Abhipsa की बात आनी तो जरूरी है। छत्तीसगढ़ बोर्ड के लिए हमारा काम चल रहा है कक्षा 12वीं की भौतिकी के लिए आपकी परीक्षा की तैयारी कराना। इसके अलावा सारे विषयों पर आपको हमारे शिक्षक मिल जाएंगे जो कि यूट्यूब पर और हमारे एप्लीकेशन दोनों जगह पर उपलब्ध हैं। हमारे एप्लीकेशन में जाने पर आपको मिशन 2023 नाम का एक सेगमेंट दिखाई देगा, जहां पर से आप <clears throat> सारे के सारे वीडियोस जो है वो देख सकते हैं। इसके अलावा आपको एडिशनल सब्सटेंसेस मिलते हैं, एडिशनल कंटेंट मिलते हैं, जैसे कि mind map, short notes, important questions और वन टू वन मेंटरशिप। तो हम लोगों ने क्या बातें की थी, भूचुंबकत्व एवं चुंबकीय पदार्थ, और इस विषय पर हम लोगों ने बहुत सारी बातें कर ली हैं। इन बातों के सिलसिले में जब आखिरी बार हम मिले थे तब हम लोगों ने प्रतिचुंबकीय पदार्थों के बारे में बातें की थी। प्रतिचुंबकीय पदार्थों के बारे में बात करने के बाद में हम लोगों ने परमाणविक स्तर पर जाकर उसके बारे में चर्चाएं की। क्यूरी का नियम ये कहता है कि किसी भी पदार्थ की जो है चुंबकन प्रवृत्ति जो है उसके चुंबकीय सीमा के जो है अनुक्रमानुपाती होती है। और दूसरी बात यह है कि उसकी चुंबकन प्रवृत्ति जो है वो तापमान के व्युत्क्रमानुपाती होती है। मतलब यह है कि कोई पदार्थ जो है कितना ज़्यादा चुंबकित होगा यह इस बात पर भी निर्भर करता है कि उस पदार्थ के अंदर जो है उसकी चुंबकन प्रवृत्ति कैसी है, और इसके साथ साथ वह कितना ज़्यादा चुंबकित होगा ये इस बात पर भी निर्भर करता है कि उसका तापमान कैसा है। तापमान के जो है बदलने से क्या प्रभाव पड़ता है चुंबक में, यह समझने के लिए हमें यह समझना पड़ेगा कि तापमान बढ़ाना कुल मिला के उस पदार्थ को अधिक ऊष्मीय ऊर्जा प्रदान करना है। और जब भी हम ऊष्मीय ऊर्जा प्रदान करते हैं तो किसी भी पदार्थ के अंदर इलेक्ट्रॉनों का और उसके नाभिक का जो है कंपन वो बढ़ जाता है। कंपन बढ़ने से जो है वहाँ पर जो है अब चुंबकीय प्रभाव में कमी आएगी और वो चुंबकीय प्रभाव में कमी जो है वहाँ उसकी चुंबकीय प्रवृत्ति के बारे में बताता है। ठीक है, अब ये अनुक्रमानुपा मतलब अनुपातिक नियतांक जो है हटाने के लिए हम लोगों ने एक यहाँ पर जो है बराबर का चिन्ह लगाया और एक अनुपातिक नियतांक लगा दिया। यह नियतांक क्यूरी नियतांक के नाम से जाना जाता है। और इसे अब हम लोगों ने क्या किया, देखिए हम लोगों ने यहाँ पर तिर्यक गुणा किया तो I बटा एच जो है ये किसके बराबर हो गया, C बटा T के बराबर होता है, जहाँ पर C क्यूरी नियतांक और T जो है तापमान होता है। तो अलग-अलग तापमान पर किसी भी पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति अलग-अलग हो सकती है, जिसे हम चुंबकन प्रवृत्ति को हम जो है काई से प्रदर्शित करते हैं। यदि आपको काई के बारे में नहीं पता है तो आपको पिछला वीडियो देखना चाहिए। हम लोगों ने इस बारे में चर्चा की है और ये ही क्यूरी का नियम है। ये कहता है कि किसी भी पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति उस पदार्थ को किस तापमान पर रखा गया है इस पर निर्भर करती है। और यहीं से जो है आपसे प्रश्न अगर दसवीं कक्षा में होते तो पूछा जाता कि किसी चुंबक को हमें पीटना क्यों नहीं चाहिए या उसे गर्म काहे नहीं करना चाहिए, तो दोनों का उत्तर ये है कि ऐसी स्थिति में उसकी चुंबकशीलता में नुकसान होता है या हो सकता है कि कोई पदार्थ जो पहले चुंबक की भांति व्यवहार करता था वह पूरी तरीके से सिर्फ लोहे का टुकड़ा रह जाए, वह चुंबकीय प्रवृत्ति खो दे। अब ये चुंबकीय प्रवृत्ति खो देने की जो प्रवृत्ति है या चुंबक किसी पदार्थ का चुंबक बन जाना या चुंबक ना बनना, इस बात पर जो है हमारी एक चर्चा का और विषय है और वो है शैथिल्य वक्र। अब शैथिल्य वक्र में आप सबसे पहले समझने का प्रयास करें कि हम जो है विद्युत चुंबक किसे कहते हैं। विद्युत चुंबक जो है क्या होता है कि हम जो है एक हम जो है किसी भी एक मान लेते हैं कि यह कांच की नली है, इसके आसपास जो है क्या करेंगे, इसके आसपास जो है हम तार जो है प्रवाहित कर देंगे और इस तार तार को किसी बैटरी से जोड़ देंगे। ऐसी स्थिति में क्या होगा कि इसमें धारा प्रवाहित होगी और इस धारा प्रवाहित होने के कारण यहाँ पर कुल मिला के चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी नजर आएगी। अब अगर आप जो है याद रखेंगे तो जो है हम लोगों ने सबसे पहले जो ऑस्टेड का नियम देखा था, उस ऑस्टेड के नियम के अनुसार यदि हम यहाँ पर धारा की दिशा को पलट देते हैं, यदि हम यहाँ पर धारा की दिशा को पलट देते हैं तो धारा की दिशा पलटते ही बी की दिशा भी बदल जाएगी। ये हम लोगों ने ऑस्टेड के नियम से देखा था। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि यदि हम इसके प्रभाव को कुछ बढ़ाना चाहें तो हम इसके बीच में किसी ऐसे पदार्थ को रख देंगे जिसकी चुंबकशीलता अधिक हो। अब चुंबकशीलता अधिक वाला कोई पदार्थ जैसे कि कच्चा लोहा, अगर हम इसको यहाँ पर रखते हैं तो अब क्या होगा कि वो पदार्थ स्वयं भी जो है चुंबकीय बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के संपर्क में आने पर इसके अंदर भी जो है चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होगा और इसके कारण ये एक ज़्यादा शक्तिशाली चुंबक के रूप में हमें दिखाई देगा। लेकिन अब जब जो है हम यहाँ पर धारा की दिशा को बदलने का प्रयास करेंगे, तब पहले जो है हम लोगों ने क्या देखा था, लौह चुंबकीय पदार्थों में ये देखा था कि लौह चुंबकीय पदार्थों में डोमेन होते हैं और ये डोमेन जो है क्या होते हैं, अपने आप की दिशा को घुमाकर पलट लेते हैं ताकि वह चुंबकीय प्रभाव को और ज़्यादा बढ़ा सके। लेकिन अब यदि आप धारा की दिशा को बदल देंगे तो पहले जहां हमको नीचे से ऊपर जाता हुआ चुंबकीय क्षेत्र की बल रेखाएं दिखाई दे रही थी, अब अगर हम धारा की दिशा पलट दें तो उसको नीचे आना पड़ेगा और इस स्थिति में डोमेन में अपने आप को इसके अनुदिश घुमाए हुए सारे के सारे जो डोमेन हैं इनको अपनी दिशा बदल के विपरीत दिशा में जाना पड़ेगा। इस जो प्रक्रिया है इसमें जो है एक बार इसका चुंबकन, फिर इसका अचुंबकन और उसके बाद में विपरीत दिशा में चुंबकन, ये पूरी प्रक्रिया दोहराई जाएगी। ऐसी स्थिति में जो है <coughs> वह समय जो जो है इसके अचुंबकन और प्रति दोबारा चुंबकन के जो है जो समय लगता है उसको ही हम शैथिल्य कहते हैं। तो शैथिल्य क्या हो रहा है कि किसी लौह चुंबक में धारा की दिशा पलट देने पर पदार्थ पहले चुंबकीय स्थिति में रहने से पहले अचुंबक बनता है और उसके बाद में विपरीत दिशा में दोबारा चुंबकित होता है। ऐसी स्थिति में इसकी चुंबकीय तीव्रता H और इसकी जो है चुंब चुंबकन तीव्रता, इन दोनों के बीच में जो है जब हम जो है मतलब चुंबकन तीव्रता देखिए, चुंबक तो H के मान के संगत होकर B अथवा I, तो चुंबकन तीव्रता H I और चुंबकीय तीव्रता H, इन दोनों के बीच में जो प्रभाव जो है हमको दिखाई देगा उसके उस प्रभाव में जो समय लगता है, जो जो लैगिंग होती है, उसे ही हम शैथिल्यता कहते हैं। जब हम जो है एक ग्राफ बनाकर जो है देखना चालू करें तो आप देखेंगे कि ये एक एक तापमान है, निम्नतम तापमान है, और इस तापमान पर जब हम लोगों ने इस पदार्थ को धारा की दिशा में जो है चुंबकित, सॉरी यहाँ से, तो धारा की दिशा में जब हम लोगों ने इसको चुंबकित करना चालू किया तो यह चुंबकित होते हुए एक ऐसे मान पर पहुंचेगी जहां से ज़्यादा इसे जो है हम चुंबकित नहीं कर सकते। इस मान में पहुंचने के बाद में इसमें आप धारा का मान बढ़ाते जाएं, लेकिन इसमें जो है बाह्य चुंबकीय क्षेत्र का मान बढ़ाते जाएं, लेकिन इसमें चुंबकन का जो है मान उतना ही रहेगा। तो यहाँ पर ये अधिकतम चुंबकन की जो है सीमा पर पहुंच चुका है। अब हम लोगों ने क्या किया, इसे अचुंबकित करने के लिए हम लोगों ने धारा की दिशा बदल दी, तो वह जिस तरीके से चुंबकित हुआ था वह उसी तरीके से चुंबकित होने की बजाय दूसरे तरीके से चुंबकित होता है और हमें एक बिंदु मिलता है, निग्राहिता बिंदु, जहां पर जो है यह पूर्ण रूप से अचुंबक बन चुका है। इस निग्राहिता बिंदु के बावजूद यदि हम लोगों ने विपरीत दिशा में विद्युत धारा के मान को आ, मतलब बनाए रखा तो अब यह विपरीत दिशा में चुंबकित होना प्रारंभ करेगा और फिर से जो है एक सीमा पर जो है यह विपरीत दिशा में अधिकतम चुंबकित हो चुका होगा। ये जो पूरी क्रिया है इसमें जो है ये गैप जितना ज़्यादा होगा उतना ही जो है क्या होगा कि उतना ही देर लगेगा इस पदार्थ को विपरीत दिशा में चुंबकित होने के लिए। अच्छा, ये चुंबकत्वावशेष क्या होता है? चुंबकत्वावशेष होता ये है कि यदि हम बाह्य चुंबक मतलब धारा के प्रभाव से जब ये चुंबकित हो रहा था तो यदि हम बाह्य चुंबकीय क्षेत्र को हटा दें, उसके बावजूद उस पदार्थ में जो चुंबकीय गुण रह जाते हैं उसे हम चुंबकत्वावशेष कहते हैं।
और इसी गुण को जो है हम कब उपयोग करते हैं, आपको पता होगा कि यदि हम पृथ्वी के उत्तर और दक्षिणी दिशा की मतलब दक्षिणी ध्रुव की दिशा में जो है एक कील गाड़ कर रख दें या या हम एक समान चुंबकीय क्षेत्र में यदि बहुत समय तक जो है अपना एक लोहे का टुकड़ा रखें तो वह भी चुंबक की भांति व्यवहार करने लगता है। वह उतना ज़्यादा स्ट्रांग यानी कि तीव्र चुंबक नहीं होता, लेकिन उसमें भी कुछ न कुछ चुंबकीय गुण दिख नजर आते हैं जिसे हम चुंबकत्वावशेष कहते हैं। यही प्रभाव हम देखने के लिए जब ऑल पिन वाला एक डब्बा होता है जिसमें चुंबक रखे हुए होते हैं ताकि सारे ऑल पिन एक जगह सुरक्षित रहे, तो उस डब्बे से जब आप ऑल पिन निकाल कर और उसको दूसरे ऑल पिन से जो है टच कराएंगे तो आपको उसमें चुंबकीय गुण नजर आएंगे जो कि चुंबकत्वावशेष है। तो ये ग्राफ जो है हम लोगों ने समझ लिया। अब आप देखेंगे कि एक पदार्थ जो है इस प्रकार का ग्राफ दिखाई देगा जहां पर जो है ये बहुत पतला है, जबकि दूसरे पदार्थ के लिए जो है हो सकता है आपको इस तरीके का जो है मतलब वक्र नजर आए जहां पर ये बहुत मोटा है। ऐसी स्थिति में हम क्या देखेंगे कि ये वाला जो पदार्थ है पहला लाल वाला, यहाँ पर इसको चुंबकित करना और इसको अचुंबकित करना दोनों ही आसान है। ये जो है हमको कच्चे लोहे जैसे पदार्थों में नजर आता है और यहाँ पर जो है हमको इसको चुंबकित करना और इसको अचुंबकित करना दोनों ही जो है मुश्किल नजर आता है और ये जो है स्टील जैसे पदार्थों में हमें दिखाई देता है। तो इसलिए जो है अब आपसे पूछा जाए कि ट्रांसफार्मर का जो क्रोड होता है उसे हम कच्चे लोहे से क्यों बनाते हैं, तो उसका उत्तर ये है कि ट्रांसफार्मर के क्रोड को कच्चे लोहे से बनाने के कारण, क्योंकि कच्चे लोहे का शैथिल्य वक्र ऐसा होता है तो वह आसानी से चुंबकित और प्रतिचुंबकित यानी कि विपरीत दिशा में चुंबकित भी हो सकता है। ठीक है, तो इस प्रकार से हमारे इस विषय की जो है चर्चा खत्म होती है। आप सभी को धन्यवाद जो आप लोगों ने हमें इतना स्नेह दिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी किया और शेयर भी किया। अब हम जो है <coughs> इसके पूर्व प्रश्न पत्रों से जो है उठाकर प्रश्नों को पढ़ना चालू करेंगे, तो जुड़े रहिए हमारे साथ क्योंकि अब होने वाली है एग्जाम की बातें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।